Aaj hum banane वाले हैं white sauce pasta, जो कि बहुत ही डिलीशियस है और इसे हम एकदम रेस्टो स्टाइल घर पर ही बनाने वाले हैं, जिसे बनाने के बाद आप इसे खाएंगे तो आपका मन हर बार घर पर ही बनाकर खाने का होगा, क्योंकि ये इतना डिलीशियस लगेगा। चलिए बिना देर के हुए रेसिपी स्टार्ट कर लेते हैं। लगभग डेढ़ से दो लीटर के बराबर यहाँ पे मैंने पानी गर्म कर लिया है। इसमें हम नमक डाल देंगे। मैंने यहाँ पे एक छोटा चम्मच इतना डाला है। अब ये डेढ़ कप के बराबर ये पैने पास्ता होते हैं, मैंने ये लिए हैं, इन्हें डाल दिया है। और साथ ही मैं डेढ़ कप के बराबर ही मैंने ये एल्बो पास्ता जो होते हैं, मैकरोनी भी जिसे कहते हैं, ये डाल दिए। तो आपके ऊपर डिपेंड करता है आप कितना बनाना चाहते हैं, कितनी क्वांटिटी लेना चाहते हैं। मैंने थोड़ी सी ज़्यादा क्वांटिटी में बनाया है, इसीलिए सारी चीज़ें थोड़ी सी मैं ज़्यादा ही डालने वाली हूँ। अब अच्छी तरीके से इसे मिक्स कर लेंगे। हल्के हाथों से मिक्स करना है, तेज़ तेज़ नहीं चलाना है और लो मीडियम फ्लेम रखते हुए हमें इन्हें कुक कर लेना है। तो यहाँ पे जो मैंने पास्ता लिए हैं, इन दोनों टाइप के पास्ता एक साथ ही कुक हो गए थे। इनका टाइम जो है कम ज़्यादा नहीं है। ऑलमोस्ट सात मिनट में ये जो है पास्ता कुक हो के रेडी हो गए थे। तो अब हम क्या करेंगे, इन्हें छान लेंगे। तो इस तरीके की छन्नी में मैंने इसे पूरा के पूरा छान लिया है। और रेस्टोरेंट में क्या करते हैं, ये जो पास्ता बॉईल करते हैं, यही पानी जो होता है वो सॉस बनाने में यूज़ करते हैं। यदि आपको लगे तो आप ये पानी यूज़ कर सकते हैं, मैं बिल्कुल भी नहीं करती हूँ, इसलिए मैंने पूरा पानी जो है हटा दिया है और पास्ता को छान करके ले लिया है। अब इसमें ऑयल वगैरह कुछ नहीं डालना है, इसी तरीके से साइड में रख देना है। यहाँ पे गैस का फ्लेम एकदम लो पर मैंने रखा है और वापस सेम कढ़ाई जो है थिक बॉटम वाली बड़ी कढ़ाई यहाँ पे मैंने रख ली है। ऑलमोस्ट हमें यहाँ पे डेढ़ बड़े चम्मच के बराबर नॉर्मल जो रिफाइंड ऑयल होता है वो गरम कर लेना है। इसके बाद इसमें डालना है एक हरी इलायची, दो काली मिर्चें और एक लौंग, जो कि इसमें रेस्टो वाला फ्लेवर देगी, जो कि इसकी जो स्वीटनेस है उसे बैलेंस करेगा। तो ये ज़रूर डालें, आप चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं। अब मैंने यहाँ पर दो मीडियम साइज़ की प्याज ली है, जिसे कि लंबे लंबे स्लाइस में कट करके यहाँ पर डाल दिया है। गैस का फ्लेम अब मैंने मीडियम कर लिया है। मीडियम फ्लेम पर एक मिनट तक प्याज को फ्राई किया। देखिए हल्की सी ट्रांसलूसेंट हो गई है, इस स्टेज तक मैंने प्याज को फ्राई किया है। फिर यहाँ पे मैं डाल रही हूँ शिमला मिर्च। तो ये हरी वाली शिमला मिर्च ली है मैंने, दो मीडियम साइज़ की थी। इसे भी लंबा लंबा थोड़ा सा मोटा मोटा स्लाइस में कट करके यहाँ पर डाल दिया है और इसे भी हम मीडियम फ्लेम पर ही मिक्स करते हुए एक मिनट तक पकाएंगे। जब ये भी हल्की सी फ्राई हो जाए तब मैंने जो पीली और लाल शिमला मिर्च होती है वो भी ली है, जो कि पूरी तरीके से ऑप्शन ऑप्शनल है। आप सिर्फ प्याज और शिमला मिर्च, हरी शिमला मिर्च में इसे बना सकते हैं। ये सिर्फ थोड़ा सा कलर देगी, इसमें देखने में अट्रैक्टिव बनाएगी।
और टेस्ट में भी थोड़ा सा डिफरेंस होगा क्योंकि ये शिमला मिर्च अलग टेस्ट करती है। मिक्स करते हुए एक से डेढ़ मिनट तक इन चीज़ों को भी फ्राई कर लिया है। साथ ही में मैं यहाँ पर डाल रही हूँ ये स्वीट कॉर्न। तो फ्रोज़न स्वीट कॉर्न मेरे पास थे तो दो बड़े चम्मच के बराबर मैंने डाल दिए हैं। इन्हें भी हम मिक्स कर लेंगे। और ध्यान रखें गैस का फ्लेम जब हम कॉर्न डालें तो लो टू मीडियम ही रखें। हाई फ्लेम पे हमें कॉर्न को फ्राई नहीं करना है। कभी-कभी हाई फ्लेम पे भी जो कॉर्न होते हैं स्वीट कॉर्न वाले वो भी फट जाते हैं, फूटने लगते हैं, इसीलिए लो फ्लेम पे ही इन्हें पकाएं। दो से तीन मिनट इन्हें पका लेने के बाद हम वाइट सॉस बनाएंगे। तो आप चाहें तो पूरी सब्जियों को अलग निकाल सकते हैं, मैंने अलग नहीं निकाला है, सेम इसी में ही कंटिन्यू किया है। बाद में सब्जियां डालेंगे हम, या फिर इसी तरीके से करें। तो मैंने सेंटर में इस तरीके से ऑयल को बीच में कर लिया है, बाकी सारी सब्जियों को साइड में कर दिया है, थोड़ी सी जगह बना ली है। एक चम्मच का नाप लेंगे, छोटी चम्मच का नाप लिया है और इस चम्मच के नाप से दो छोटे चम्मच के बराबर मैदा डालना है और दो छोटे चम्मच के बराबर गेहूं का आटा डालना है। क्वांटिटी यदि आप चाहें ज़्यादा क्रीमी, ज़्यादा थिक चाहते हैं आप जो है वाइट सॉस, तो ज़्यादा भी डाल सकते हैं मैदा या आटा। साथ ही में लगभग एक बड़े चम्मच के बराबर बटर डाल दिया है, जो कि इसमें काफ़ी बटरी वाला एक सॉल्टेड वाला फ्लेवर देगी। और इन सारी चीज़ों को हमें एकदम सेंटर में मिक्स करते जाना है। 30 से 40 सेकंड तक मिक्स करना है, बटर भी मेल्ट हो जाए। ध्यान रखिए गैस का फ्लेम लो होना चाहिए, सब्जियां हमारी जो है जलना नहीं चाहिए। यदि आपको ऐसा रिस्क लगता है तो सब्जियों को पहले ही निकाल लें या फिर इसी में मिक्स कर दें, कोई दिक्कत नहीं है। सारी चीज़ों को मिक्स करते हुए लो मीडियम फ्लेम पे मैंने लगभग दो से ढाई मिनट तक जो है इसे फ्राई कर लिया है। और इसके साथ ही में हम नमक डाल देंगे, तो मैंने डेढ़ छोटे चम्मच के बराबर डाला है, आप स्वाद अनुसार डालिए। चिली फ्लेक्स डाल देंगे, जो कि मैंने डेढ़ छोटे चम्मच के बराबर डाली है। और ऑरिगेनो डालना है, मेरे पास ये मिक्स हर्ब था तो मैंने एक छोटे चम्मच के बराबर ये डाल दिया है। तीनों चीज़ों को मिक्स कर देंगे। और आप चाहें तो यहाँ पर काली मिर्च का पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं या फिर एक से दो हरी मिर्चें भी जो है स्लिट करके डाल सकते हैं। अब मैं यहाँ पर दूध ले रही हूँ, लगभग 400 सौ एम एल के बराबर फुल क्रीम दूध है, जिसमें कि मलाई भी है, वो मैंने यहाँ पर डाल दिया है। और इसे एकदम हाई फ्लेम पे जल्दी जल्दी हमें मिक्स करना है। कभी-कभी मसाले या फिर नमक या सब्जियों के कारण दूध फट जाता है, जो कि पूरी तरीके से फ्लेवर ख़राब कर देगा, इसलिए हाई फ्लेम पे कंटिन्यू चला ले, जैसे कि दूध जो है थोड़ा अच्छा गर्म हो जाए, दूध फटे नहीं। मिक्स कर लेंगे। यहीं पर थोड़ा सा मैंने पानी भी डाल दिया है। अब बारी आती है चीज़ की, तो दो चीज़ स्लाइस डाल दी है मैंने, इन्हें भी मिक्स कर लेंगे। गैस का फ्लेम अब मीडियम कर लेंगे। जब हमें लगे कि जो दूध है थोड़ा गर्म हो गया है तब मीडियम कर लें, वैसे तो दूध फटता नहीं है।
पर जल्दी जल्दी मिक्स करना ज़रूरी है। ये दो चीज़ की क्यूब ली है मैंने, ब्रिटानिया की ली है, आप कोई सी भी ले सकते हैं। लगभग दो से तीन बड़े चम्मच के बराबर मोज़रेला चीज़ भी ले सकते हैं और इन्हें मैंने हाथों से इस तरीके से हल्का सा मैश करके डाल दिया है और लो मीडियम फ्लेम पे इसे भी मिक्स कर लेना है और लगभग हमें डेढ़ से दो मिनट तक सारी चीज़ों को मिक्स करके पकाना है और सॉस की थिकनेस देखनी है। जैसे जैसे ये पकता जाएगा बहुत ही ज़्यादा थिक हो जाएगा। तो दो तीन मिनट बाद हम देखें तो एकदम परफेक्ट जो है स्टेज आ जाएगी सॉस की। यहाँ पे हमारा सॉस जो है वाइट सॉस एकदम परफेक्टली रेडी हो गया है। अब यहाँ पे जो पास्ता हमारे रखे हुए हैं इन्हें देख लीजिए तो ये पूरे स्टिकी है, आपस में चिपक गए हैं। तो इसके लिए क्या करना है, हमें ठंडा पानी लेना है और हल्का सा इसके ऊपर स्प्रिंकल करते जाना है और इस तरीके से हाथों से इन्हें अलग अलग करते जाना है। ठंडे पानी से बहुत ही ईजीली अलग अलग हो जाएँगे, बिल्कुल भी दिक्कत नहीं आएगी, तेल डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। दोनों हाथों से जब हम करेंगे तो ये काफ़ी ईजी हो जाएगा। तो बस पास्ता को भी एकदम खिला खिला इस तरीके से कर लेना है। वाइट सॉस भी एकदम परफेक्टली रेडी है। चाहें तो थोड़ा सॉस अलग से निकाल सकते हैं, आप सर्विंग में ऊपर से भी डाल सकते हैं, मैंने तो नहीं किया है ऐसा। इसी में जो है पास्ता रेडी करके रखा हुआ था वो सारा के सारा यहाँ पर डाल दिया है। गैस का फ्लेम अभी लो पर ही है और पास्ता पूरा डाल लेने के बाद हमें इसे अच्छी तरीके से मिक्स करते हुए, चलाते हुए लगभग तीन से चार मिनट तक और पकाना है, जिससे कि सारे फ्लेवर जो है वो पास्ता में चले जाएं और ये एकदम डिलीशियस सा जो पास्ता है वो बन करके रेडी हो जाए, क्योंकि सारे फ्लेवर मिलना ज़रूरी है आपस में। तो लो मीडियम फ्लेम पे मिला लिया है यहाँ पर मैंने अच्छी तरीके से। यदि आपको ऐसा लगता है कि सॉस जो है कम पड़ गया है या ये थोड़ा ड्राई ड्राई हो गया है या फिर पास्ता पहले से ही थोड़ा कच्चा रह गया आपके टेस्ट करने पे, तो आप इसमें थोड़ा बहुत दूध डाल सकते हैं ऊपर से, और दूध नहीं हो तो थोड़ा पानी भी डाल सकते हैं। बस उसे अच्छी तरीके से पका लेना है आपको। अब यहाँ पे पास्ता एकदम परफेक्टली रेडी हो गया है। अब हमें क्या करना है, गैस का फ्लेम बंद कर लेना है, उसे सर्व करना है। इसमें ऊपर से धनिया पत्ता नहीं डाला जाता है, जो कि बिल्कुल भी अपोजिट फ्लेवर जो है जाएगा, इसीलिए मैंने कुछ भी नहीं डाला है। चाहे तो आप जो हरी लहसुन के पत्ते होते हैं वो डाल सकते हैं थोड़े बहुत कट करके। अभी तो जो है ये सीज़न ही नहीं है। सर्व कर लिया, ऊपर से थोड़ी सी चीज़ मैंने डाल दी है। बनाइए, खाइए, एंजॉय कीजिए, बताइएगा रेसिपी कैसी लगी।